Hello everyone, मेरा नाम है Rohit Kumar Khanna, मैं एक pharmacist हूं एंड आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे type of injection, angle of injection, site of injection, skin layer and angle of injection में क्या रिलेशन है, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। एंड ये video pharma student, medical student, medical practitioner, pharmacist, nursing student के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। अगर आप कोई भी medical, pharma, health related course कर रहे हैं, नर्सिंग कोर्स कर रहे हैं, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पे practical based, market based regular videos आपको मिलती रहेंगी। इंजेक्शंस के साइट एंड Angle जानने से पहले हम थोड़ा सा ये जान लेते हैं क्यों इंजेक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। हमारे पास कैप्सूल, टैबलेट, सिरप अवेलेबल है, लेकिन क्यों हम इंजेक्शंस का इस्तेमाल करते हैं। इंजेक्शंस को पैरेंटल्स बोला जाता है। ये डिफरेंट डिफरेंट पैकिंग में आते हैं, जैसे ampoule packing, vial packing, drip packing and ये single use and multiple use में आते हैं। जैसे एम्प्यूल आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, ये एम्प्यूल जो आते हैं वो मैक्सिमम जो सिंगल यूज़ के लिए आते हैं। वायल जो पैकिंग आती है वो आपकी मल्टीपल यूज़ के लिए आती है, मतलब आप उसको एक ही वायल को डिफरेंट डिफरेंट पेशेंट को डिफरेंट डिफरेंट टाइम के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इसके ऊपर एक कैप होता है and pyrogen and micro organism इसके अंदर एंटर नहीं कर सकते। एंड जितने भी ये इंजेक्शन एंड पेरेंटल्स आते हैं ये स्टेराइल होते हैं, मतलब इसमें कोई भी पैथोजन या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं होता। इसको स्टेरिलाइजेशन के थ्रू इसको स्टेराइल किया होता है। अब अगर हम बात करें कि हमारे पास टैबलेट, कैप्सूल, सिरप अवेलेबल है, तो हम इंजेक्शन पेरेंटल का इस्तेमाल क्यों करते हैं। इसमें चार से पाँच कुछ अलग अलग रीज़न है। जो सबसे पहला एंड मेजर रीज़न है वो है पेशेंट को इमीडिएट रिलीफ देने के लिए। मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है या फिर पोस्ट ऑपरेटिव पेन हो रहा है, मतलब ऑपरेशन के बाद पेन हो रहा है, अगर हम उसको टैबलेट खाने के लिए दे देंगे, टैबलेट पहले स्टमक में जाएगी, वो हम वहाँ पे डिसइंटीग्रेट होगी, फिर वो ब्लड में जाएगी, फिर वो साइड के ऊपर पहुँचेगी एंड अपना एक्शन दिखाएगी, तो इसमें बीस से पच्चीस मिनट लग जाते हैं। अगर हमें पेशेंट को इमीडिएट रिलीफ देना है तो हम सीधा उसको इंजेक्शन की फॉर्म में ड्रग देंगे, पेरेंटल की फॉर्म में ड्रग देंगे, वो सीधा उसके ब्लड में जाएगा एंड ये जो डिसइंटीग्रेशन वाला फर्स्ट पास इफेक्ट आपने पढ़ा होगा, ये सारा मिनिमाइज हो जाएगा, ये सारा कट हो जाएगा, सीधा ड्रग ब्लड में जाएगा एंड साइड के ऊपर पहुंच जाएगा एंड दो से तीन मिनट में अपना एक्शन शो कर देगा। तो इमीडिएट पेशेंट को रिलीफ देने के लिए पेरेंटल का इस्तेमाल करा जाता है। जो सेकंड रीज़न है पेरेंटल को इस्तेमाल करने का वो ये है, कुछ ड्रग जीआईटी में जाके इरिटेशन कॉज करते हैं टैबलेट, कैप्सूल, सिरप की फॉर्म में, तो इसीलिए जीआईटी में ना जाए ड्रग, इसलिए पेरेंटल का इस्तेमाल करा जाता है and direct into the blood drug को पहुंचाया जाता है, चाहे जीआईटी में जाए ना, डायरेक्ट ब्लड पे जाके जहाँ पे उसको एक्शन दिखाना है वहाँ पे शो करे एंड जीआईटी में इरिटेशन ना हो। जो थर्ड रीज़न है वो है कुछ पेशेंट अनकॉन्शियस होते हैं, वो बोल नहीं सकते, कुछ खा नहीं सकते एंड उनको होश नहीं होती, तो अनकॉन्शियस की कंडीशन में इंजेक्शन जो पेरेंटल है वो सबसे अच्छी फॉर्म है, क्योंकि पेशेंट अगर अनकॉन्शियस होगा वो ना तो टैबलेट निकल पाएगा, ना ही वो कैप्सूल खा पाएगा, कुछ भी वो खा नहीं पाएगा, तो इसलिए अनकॉन्शियस कंडीशन में इंजेक्शन का इस्तेमाल करा जाता है। नेक्स्ट इसका रीज़न है कि कुछ ड्रग्स जीआईटी में जाके डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जीआईटी उनको डिस्ट्रॉय कर देती है, इसलिए उनको direct into the blood transfer करा जाता है, ब्लड में इंजेक्ट करा जाता है वेन के थ्रू, इंट्रामस्कुलर के थ्रू, इंजेक्शन के थ्रू, ताकि वो जीआईटी में जाके वो ड्रग डिस्ट्रॉय ना हो एंड अपना एक्शन शो कर सके। एक और कंडीशन होती है फर्स्ट पास इफेक्ट के आपने बारे में सुना होगा कि ड्रग पहले जीआईटी में जाके डिसइंटीग्रेशन डाइसोल्यूशन होती है, फिर वो लिवर में जाती है फिल्ट्रेशन के लिए। एंड कुछ ड्रग्स लिवर को बैड इफेक्ट देते हैं, जैसे स्टीरॉयडल ड्रग होते हैं, जब ओरली स्टीरॉयडल आप लेते हैं तो लिवर में बहुत बैड इफेक्ट होता है, उसका साइड इफेक्ट होते हैं। तो उन चीज़ों को मिनिमाइज़ करने के लिए जो ड्रग है वो डायरेक्ट इनटू दी वेन या फिर आईएम या सबकुटेनियस एसिड इंजेक्शन की फॉर्म में दिया जाता है, ताकि फर्स्ट पास इफेक्ट उसका मिनिमाइज़ किया जा सके, लिवर को बचाया जा सके। ये कुछ रीज़न थे कि क्यों हम पेरेंटल्स का इस्तेमाल करते हैं। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ इंजेक्शन के बारे में कि कौन-कौन सी टाइप्स हैं इंजेक्शन की। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो 11 तरह के इंजेक्शन मार्केट में अवेलेबल हैं जो यूज़ होते हैं मोस्ट कॉमनली। लाइन वाइज मैं आपको बताता हूं, जिसमें intravenous, intramuscular, subcutaneous, intradermal, intrathecal, intra arterial, intracardiac, intracisternal, peridural, intra articular and intracerebral, ये 11 तरह के इंजेक्शन हैं। एंड इन 11 में जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं वो सिर्फ 4 तरह के इंजेक्शन हैं जो कि आपको हर जगह यूज़ में मिलेंगे, चाहे वो आपका लोकल डॉक्टर हो, चाहे वो मेडिकल प्रैक्टिशनर हो या फिर कोई भी लोकल हॉस्पिटल हो। तो 4 तरह के इंजेक्शन मोस्टली यूज़ होते हैं, जिसमें intramuscular, intravenous, subcutaneous and intradermal. And इन्हीं चारों के बारे में आज हम बात करेंगे क्योंकि ये चार सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले इंजेक्शन हैं। नाउ इंजेक्शन के साइट एंड एंगल को जानने से पहले आपको स्किन के बारे में थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। स्किन में कौन-कौन सी लेयर्स प्रेजेंट होती हैं। जो सबसे ऊपर वाली लेयर है जो आपको दिखती भी है, आपकी सबसे ऊपर वाली लेयर वो एपिडर्मिस होती है, इसमें डेड सेल प्रेजेंट होते हैं। इसके जो नीचे वाली सेकंड लेयर है वो डर्मिस होती है एंड इसी में इंट्राडर्मल इंजेक्शन लगाया जाता है, डर्मिस होती है। इसके जो नेक्स्ट वाली लेयर है वो होती है हाइपोडर्मिस, जिसको आप सबकुटेनियस लेयर भी बोलते हो। इसमें सबकुटेनियस इंजेक्शन लगाया जाता है। एंड जो एंड ये जो डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस है, इन दोनों के बीच में आपकी आर्टरीज एंड वेन्स होती हैं एंड उन्हीं वेन्स में iv injection एंड जो आपका इंट्रा आर्टियल इंजेक्शन लगाया जाता है, आईवी intravenous इंजेक्शन, मतलब वो डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस जो सबकुटेनियस है इनके बीच में वेन्स होती हैं, वहाँ पे लगाया जाता है। एंड जो लास्ट में आता है हाइपोडर्मिस के बाद सबकुटेनियस के बाद आपका मसल प्रेजेंट होता है, इसलिए बोला जाता है कि पूरे का पूरा इंजेक्शन एंटर करना चाहिए जब भी इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाया जाता है, क्योंकि वो लास्ट पे आपका मसल ही प्रेजेंट होता है। अब हम बात कर लेते हैं angle of injection के बारे में, मतलब आपने किस एंगल के ऊपर इंजेक्शन लगाना है ताकि वो वही पर्टिकुलर साइड के ऊपर जाके ड्रग को छोड़े। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं I am intramuscular injection के बारे में। तो इसको आपने 90 डिग्री के ऊपर एंगल पे लगाना है, मतलब सीधा आपने पूरी सिरिंज एंटर करनी है। इस बात का जरूर ध्यान रखें जब भी आप इंजेक्शन इंजेक्ट करें पूरी की पूरी सिरिंज पेशेंट के अंदर एंटर होनी चाहिए, तभी वो मसल तक पहुंचेगी एंड IM injection तभी लगेगा, तभी वो ड्रग को मसल में जाके छोड़ेगी। तो आईएम हमेशा 90 डिग्री के ऊपर लगाना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा सब कुटेनियस, जो कि आईएम के ऊपर लेयर होती है, वो आपको 45 डिग्री के ऊपर लगाना है। आप साथ ही साथ स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं 45 कहाँ पे बनता है। ये बाकी चीज़ें आपको एक्सपीरियंस से होंगी, ये आप 45 आपने वहाँ पे मिलने नहीं लगना, ये आपको एक्सपीरियंस के साथ आपको पता चल जाएगा। तो सब कुटेनियस 45 के ऊपर लगाते हैं एंड इस केस में भी फुल सिरिंज आपने पेशेंट के अंदर एंटर करनी है। नेक्स्ट जो है वो है आईवी। आईवी आप सभी को पता है कि वो वेन में लगाया जाता है, तो आईवी जो होता है वो 25 डिग्री के ऊपर लगाया जाता है एंड ये भी आपको एक्सपीरियंस से पता चल जाएगा 25 कहाँ पे बनता है, जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस होते जाओगे, जैसे जैसे आप नॉलेज गेन करते जाओगे। तो आईवी हमेशा वेन में लगाया जाता है। नेक्स्ट है इंट्राडर्मल। इंट्राडर्मल 5 से लेके 15, यहाँ पे तो 10 से 15 लिखा है, लेकिन 5 से लेके 15 डिग्री के बीच में इंट्राडर्मल लगाया जाता है। इंट्राडर्मल मैंने आपको बताया कि सेकंड लेयर होती है, पहली आपकी एपिडर्मिस होती है, यहाँ पे, यहाँ पे डेड सेल होते हैं। सेकंड जो लेयर होती है वो इंट्राडर्मल होती है। जब इंट्राडर्मल लगाया जाता है थोड़ी सी स्किन को ऊपर उठा के फिर इंट्राडर्मल लगाया जाता है, वो मैं आपको आगे दिखाता हूँ कैसे इंट्राडर्मल इंजेक्शन लगाया जाता है। तो ये थे एंगल। अब हम बात कर लेते हैं साइट ऑफ इंजेक्शन के बारे में, मतलब अलग-अलग इंजेक्शन कौन-कौन सी साइट पे ऊपर लगाया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के बारे में। ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि इसको 90 डिग्री के ऊपर लगाया जाता है। तो कौन-कौन सी साइट हैं इसकी वो आप स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं। डेल्टोइड मसल है जो आर्म का, वहाँ पे इसको लगाया जाता है। Vastus L muscle of thigh है, वहाँ पे लगाया जाता है। वेंट्रोग्लूटियल मसल ऑफ हिप है, वहाँ पे लगाया जाता है। And dorsogluteal muscle of buttocks है, वहाँ पे इसको लगाया जाता है। मेजरली ये चार साइट हैं, लेकिन जो मेजरली इस्तेमाल करी जाती हैं, मेजरली यहाँ पे इंजेक्ट करा जाता है, वो दो मेजर साइट हैं, वो है deltoid muscle of arm and dorsogluteal muscle of buttocks हैं, जो आपके वहाँ पे इन दोनों को इंजेक्ट करा जाता है। आपने देखा होगा, जो आप आजकल आपने कोविड की वैक्सीन भी आपने देखी होगी, तो वो भी जो है वो डेल्टोइड मसल के ऊपर लगती हैं। तो ये deltoid muscle of arm and dorsogluteal muscle of buttocks के ऊपर IM injection maximum cases के ऊपर लगाया जाता है। नेक्स्ट है सबकुटेनियस इंजेक्शन, ये 45 डिग्री के ऊपर लगाया जाता है। इसकी अगर हम साइड की बात करें, अपर आउटर एरिया और ऑफ आर्म यहाँ पे लगाया जाता है। इसके अलावा front and outer side of thighs यहाँ पे लगाया जाता है। एब्डोमेन पे भी लगाया जाता है। आपने इंसुलिन के इंजेक्शन देखे होंगे बहुत सारे लोगों को सबकुटेनियस लगाते हुए। तो एब्डोमेन के जो दो इंच का एरिया है, जो आपके नेवल के आसपास का दो इंच का एरिया है, उसको छोड़ के एब्डोमेन के कहीं भी लगाया जा सकता है इसको। इसके अलावा upper outer area of buttocks है, वहाँ पे लगाया जा लगाया जा सकता है। आपने अगर कोई इंसुलिन आपके आसपास लगाता होगा तो आपने देखा होगा वो सबकुटेनियस लगाता है 45 डिग्री के एंगल के ऊपर। नेक्स्ट है हमारे iv injection, intravenous injection, जो कि 25 डिग्री एंगल के ऊपर लगाए जाते हैं एंड ये हमेशा वेन में लगाए जाते हैं।
जब भी आप इंजेक्शन बाय करोगे तो उसके ऊपर भी लिखा होता है iv injection, मतलब intravenous injection है, उसको हमेशा वेन में लगाना चाहिए। एंड मेजर इसके वैसे तो वेन में पूरी बॉडी में कहीं भी, भी लगाया जाता है, लेकिन मेजर अगर हम बात करें तो जो आपका आउटर हैंड है, हैंड है जो आउटर, वहाँ पे वेन पे लगाया जाता है, या फिर आपकी इनर आर्म है, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं outer hand and inner arm के ऊपर इसको लगाया जाता है, वहाँ पे वेन पे लगाया जा सकता है। अगर यहाँ पे कोई कोई प्रॉब्लम हो तो फिर आपकी बॉडी में कहीं जो जो डॉक्टर को कंडीशन के हिसाब से सही लगे फिर आपकी बॉडी में कहीं और वेन ढूंढ के फिर लगाया जाता है, लेकिन मेजर इन्हीं दो वेन्स में लगाया जाता है। नेक्स्ट जो आपके इंजेक्शन है वो है इंट्राडर्मल इंजेक्शन। इंट्राडर्मल इंजेक्शन पाँच से लेके पंद्रह डिग्री के एंगल के ऊपर लगाया जाता है। एंड ये जैसा मैंने आपको बताया था पहले कि ये एपिडर्मिस आपकी फर्स्ट लेयर होती है, सेकंड आपकी डर्मिस लेयर होती है, वहाँ पे इंट्राडर्मल इंजेक्शन लगते हैं। इस इंजेक्शन को ऐसे उंगली से, आपकी स्किन को उंगली से थोड़ा सा उठा के आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कहाँ पे इंट्राडर्मल इंजेक्शन लगता है। आपकी स्किन को थोड़ा सा दोनों उंगलियों से उठा के फिर इसको इंजेक्ट करा जाता है। तो ये थे आपके एंगल, आपकी साइट एंड थोड़ी सी इंजेक्शंस के बारे में नॉलेज, ताकि आपको पता चल सके कि कौन से इंजेक्शन की साइट कौन सी है, एंगल कौन सा है, क्यों हम इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं। ऐसी ही मेडिकल रिलेटेड वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल को, वीडियो को शेयर करें अपने मेडिकल, फार्मा, नर्सिंग रिलेटिव दोस्तों के साथ। Thank you so much.